नीदेलेंड की उलट पेर से पॉइंट टेबल में हो गया बड़ा बदलाव जिसमें सिलंका हो गया है सबसे नीचे और वहाई भारत टाप पर बना हुआ है जी हाँ दोस्तों मंगलवर 17 अक्टूबर को नीदेलेंड की टीम ने उलट फेर करती नजर आ गई और साथ अपरिका को हरा कर साबित कर दिया इससे पहले अफगानिस्तान ने रभिवार को मौझूदा वर्ल्ड कप चैंपिन इंग्लैंड को हरा कर चौक आया था नीदेलेंड के टीम ने वर्ल्ड कप में साथ अपरिका को हरा कर वाकाई में बड़ा उलट फेर किया है पहले बल्ली बाजी करती हुए टीम ने कप्तान इसकाड एडवर्ड के 78 रन के जुजारु पारी के दम पर 245 रन का स्कोर खड़ा कर दिया बारिस की वज़ा से मैच को 50 की जगत 43-43 ओबर का कर दिया गया था साथ अपरिका के बल्ली बाजी बुरी तरह से नाकाम रही और 42 दसलों पांच ओबर में पूरे टीम 207 रन पर सिमट गई इस जीट से नीदेलेंड ने अपने अंगों का खाता खोला जी हाँ दोसों नीदेलेंड को साथ अपरिका के खिलाप मिली जीत के बाद वर्ल्ड कप की अंक तलिका में बड़ा बदला हुआ है स्री लंका डेश टीम के जीत के बाद सबसे नीचे दासमे नमबर पर पहुँच गई है नीदेलेंड एक पैदान उपर नमबर पर पहुँच गई है सिलंका के टीम तीन मैच केल चुके है और उसे अभी तक पहली जीत का इंतजार है इस वक्त वर्ल्ड कप की अंक तलीकप और नजर डाले तो भारत अपने लागातार तीन मैच जीत कर सबसे उपर पहले असान पर काबिज है दूसरे असान पर भारत के बराबर जीत हासिल करने वाली नीजिलेंड की टीम है नीजिलेंड के खिलाब पूलट फिर का सिकार होने के बाद भी साथे प्रिका की टीम अभी भी थीसरे नंबर पर बनी हुई है चौता सान तीन मैच में दो जीत हासिल करने वाली पाकिस्तान की टीम को हासिल है मौझूदा चैंपिन इंगलेंड के टीम बेज तीन मैच में दो जीत और एक हार के बाद पांचोई नमपर पर बनी हुई है तो क्रिकेट से जुड़ी एक ख़बर आपको कैसी लगी यदि वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्क्राइब करें और वीडियो को लाइक करें तब तक मिलते हैं अगली वीडियो में धन्यवाद